हेलो एबरिवान कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज देखे मैं बना रही हूँ यहां पे मैं ली हूँ मुझफली इसकी मैं बनाऊंगी लाडू चक्की एक ही तार से दो चीज आप बना सकते हैं बस वही रेसिपी मैं आज आप लोगों साथ स बीजिए मैं जाम सकते हैं मुझफलीक या फिर आप ऐसे भी डेली यूजा कर सकते हों गुड़ और मुझफली के लाडो तो चलीए बस यहां पे देखें मैं मुझफली को भून ली हो कढ़ाई में इसको भूनना है फ्रनस इसको इडम गैस को कम करके इसको भूनना है तो और भून नहीं है इसको रोष् CB कर ली ह zoo कहाँ मैं लिए एक कपड़ा कर dipl ид её करके सारे छिलके के को इसका निकाल दूंगी और यहां लिखों में एक अद्रख, गोड़, अद्रख और बदाम, यही तीन चीज़ से ही लाड़ो वनेगी, तो अद्रख इसका छिल्का मैं निकालके, इसको मैं कद्दू कस कर लूँगी, तो चलिए मैं छिल्का निकालके अद्रख को तयार करके फिर मैं दिखाती हूं बंघभली का मै आकषितम सन्वद सलख के और समय को देखो fantastic living कराई के चले पर मैं डालाई को बूर कैो की आप ज़्यास ऑने की चिकी और और ईसमें घया लगती है तो भूर यहां पर पर में ज्जादा ही लहाई रहा हो आप अपने हिसाब से डाले जितना आपका चिक्की है मेरा यहां 500 ग्राम चिक्की है तो यहां पर मैंने गूर भी पराबर ही डाला हुआ है चलिए इसको भी और पी घलने देती हूं जरा सा पानी इस तरह से डाल दें पाक लगने के लिए गूर में तो जब तक फैंस वहां ग मिला दोंगी पूरे प्लास्टिक में क्योंकि च्प् की बनाना मूझे इसमें लिया दोंगी छीड में रख लूँगी क्योंकि तभी ताइम में लेगा तो इसलिए यह चिप्टिक ही नई चिप्टीज में इसलिए मैं इसमें आपको इसी प्लॉथिन ले सकते हूं कपरे जो आती है इसका फ्लॉथिन लेख धर क्प्लॉथिन इसाथए दो प्लास्टिक लिए हुँ है द लगा ली हूँ तरह से तैयार होगी और लाड़ोगी बदाना की पासबर चलाओंगी तो देखिए फ्रेंस गुरी हाँ आदी पख गई है इसी टाइम में क्या करूंगी इसमें गी दालोंगी तो यह मेरे घर की गी है देशी गी है तो आपके पास जो अब लेवल हो वह आप डाल सकते हो चलिए इसको इसी में मैं डाल दी हूँ इसको लाओ ही जो हम डालते हैं इसे खुछ बोई तर्षी लगती है और यहां देखिए फ्रेंस में एक बतन में ली हूं पानी इसे में मैं इस तार को लूँगी इस तरह आप से देखूंगी यह हुई है यह नहीं तो देखिए अभी यह नहीं हुई है तो देखिए फ्रेंस फिर से मैं चेक कर लेती हूं पानी में देखिए यह तो हो गई है लेकिन आपको दिखाती हूं तो देखिए फ्रेंस यहां पर मैं ली हूं छोलनी में इस तरह से दे रहूं तो देखिए यह कितने सुंदर से हल्की हो गई है आप देख सकते हो पानी में भी यह धिल रही है न तो यह परफेक्ट हो चुकी है मेरी तार चक्की बनाने के लिए और लाड़ो बनाने के और यहां मैं अधरग भी थोड़ी से डाल दूँगी देखिए यहां अधरग जो रखी हुई हूँ इससे हमारे खुसबू चुक्ती बहुत अच्छी से स्वादेश बन्तित हो जाएगी तैयार इसके में मिला लेकी में शैक से उपक जाएगी गुर्मी आप करहाई को मैं कर आप रीकिंदे नीचे मैं वानदाय को दाल दूँगी तैस को मैं अक्छी से Ludvinda लोगी तो मिलेखिए इसको मुदमावी कर दा दोंगी तो में फिर चाल है दी हम चुले इस तरह से पूर मैंने इसमें ज्यादा ही डाला हुआ था तो देखे पर हैं कराय को मैंने नीचे करके मिला के डाल लिया है जितना आपको चिक्की बनाना है जितना लाड़ों के लिए रखना है आप उतना वाइक साथ से लिए तो देखे फ्रेंच या मैंने इसको दे दिया उपर से में पेपर से भाग दिंगी पलो थिंग से इसी को पर मैं इसको प्लेम करने ज़िए स्टैप से महर के ओथा से जितना पदला कर सकते हैं अब मैं पलाश्टू को हटा देती है तो देखे यहां इस ट्वाइप से होगे तो है में चाकू ली हैं चाकू में मैं पानी लगा ली हूँ इसको इस टाइब से मैं कट कर दूँगे आप जैसा सेव देना चाहें कि बात में इतनी टाइट हो जाएगे हाट हो जाएगी फ्रेंट हम देखिए बहुत अच्छी लगती यह खाने में तो चलिए मैं इसी तरह कट कर लेती हूँ इसको मैं एक से दो गंटे के लिए आप चाहे रात में बना रहे हैं तो अबन नाइट इसको छोड़ दे अपने यह हाट हो जाएगी तो चलिए इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ देती हूं फिर दिखाती हूं यहां देखिए फ्रेंट मैंने आधार से कम कुछ कर देंगे देखिए अधर नन्य ग्रेंट पांट दे देखिए वे थाली में थोड़ी चिपके लेकिन थोड़ी थंडी होने बाद यह लग हो जाएगे अपने इस तरह हम पनी लेकिए इस तरह से करके इस तरह कर के जपठा कर देंट अब जैसे आक आर-देना साफ उचार तब आप इसे गोल भी रख सकते हो इस तरह से रखते हैं चलिए में बना लेती हैं फिर देखाती हूं थन्दा वन थी भी धुर अधय गन्टी उगया है देखिए और अभी है ठनकेगी तो और अच्छी हो जाएगी तो इसी तरह इसको सारे को सटकी को आप निकाल सकते हैं इसके प्लास्टिक से कितने अच्छी तरह निकल रही है कि यहां पर मैंने रख दिया है इसको फिर चाको से आप कट कर सकते हो इस टैम से यहां देखिए यहां लारू जो मैं बनाई थी यह देखिए लारू यह और अभी ठनके ही तो देखिए किती सुंदर बनी हुए है मैं चक्की को इस तरह करके सारे को तो देखिए फ्रेंस यहां पर मैंने तो लिया है सारी चक्की को अगर आपको घी का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप घी मन दाले ऐसे ही बनाए बहुत अच्छी लगते बहुत टेश्ट लगी खाने में तो ठीक है फ्रेंस आज का वीड सब्सक्राइब किजिएगा जो सब्सक्राइब कर चुके हैं प्लीज सेर किजिएगा और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब किजिएगा फ्रेंस थैंक यू